सुप्रभात छात्रों, कैसे हैं आप? ठीक हैं आप सभी? देखिए, आज हम लोग इस वीडियो में क्लास सिक्स Hindi पाठमाला अर्थात Hindi फर्स्ट का पहला अध्याय तो हम लोगों ने समाप्त कर चुका था। अब उसके आगे पढ़ना है केवल पढ़ने के लिए नामक एक जो हेडिंग मिलता है हम लोग को पढ़ने के लिए, और उसके बाद अध्याय दो पढ़ेंगे जिसका शीर्षक है आम का पेड़। तो ये हम लोग देखेंगे नेक्स्ट वीडियो में। अभी हम लोग इस वीडियो में देखेंगे केवल पढ़ने के लिए, जो कि एपीजे अब्दुल कलाम से, से संबंधित है। देखिए, प्रेरक व्यक्तित्व, मेरी ममतामयी माँ, मतलब एपीजे अब्दुल कलाम जी ने अपनी ममतामयी माँ के बारे में यहाँ पर लिखा है, उसी के बारे में हम लोग को पढ़ना है। देखिए, प्रेरक व्यक्ति का जीवन मानव इतिहास का एक प्रमुख पृष्ठ है। अर्थात जो व्यक्ति किसी के लिए प्रेरणा स्रोत हो, मतलब उस व्यक्ति में कुछ न कुछ खूबियाँ जरूर है, चाहे वह किसी भी पद पर आसीन हो अथवा किसी भी कार्य में संलग्न क्यों न हो। तो आइए बच्चों, जाने हमारे भूतपूर्व राष्ट्रपति डॉक्टर अब्दुल कलाम जी के बचपन से जुड़ी एक छोटी सी कहानी उन्हीं की जुबानी। ठीक है, देखिए, द्वितीय विश्व युद्ध के दौरान हमारा परिवार, मतलब एपीजे अब्दुल कलाम जी का परिवार, कठिनाइयों से गुजर रहा था। मैं उस समय दस वर्ष का था। मैं मतलब कलाम साहब। सभी वस्तुओं की किल्लत हो गई थी, कमी हो गई थी। हमारा परिवार एक विशाल संयुक्त परिवार था, जिसमें मेरे पिता एवं चाचाओं के परिवारजन एक साथ रहते थे। मतलब संयुक्त परिवार था। एक होता है एकल परिवार, एक होता है संयुक्त परिवार। यहाँ पर हम लोग क्या देख रहे हैं? संयुक्त परिवार, मतलब परिवार के सभी सदस्य एक साथ मिलजुल कर रहते हैं। इस विशाल कुनबे को, इस विशाल परिवार को मेरी दादी और माँ मिलकर संभालती थी। घर में तीन तीन पालनों पर बच्चे झूलते रहते थे। खुशी और गम का आना जाना लगा रहता था, मतलब खुशी भी और गम भी, सभी का आना जाना लगा रहता था। मैं अपने शिक्षक श्री स्वामी अय्यर के पास गणित पढ़ने जाने के लिए प्रायः चार बजे जग जाता था। कितना बजे? चार बजे। वे गणित के अद्वितीय शिक्षक थे, मतलब उनके समान उस समय और कोई दूसरा शिक्षक नहीं था। वे निःशुल्क ट्यूशन पढ़ाते थे, कोई पैसा नहीं, और एक वर्ष में केवल पाँच बच्चों को ही पढ़ाते थे। कितने बच्चों को? पाँच बच्चों को ही पढ़ाते थे। कितने वर्ष में? केवल एक वर्ष में केवल पाँच बच्चों को। यह उनका शर्त था।
अपने सभी छात्रों पर उन्हें एक कठोर शर्त लगा रखी थी। शर्त यह थी कि सभी छात्र स्नान करके सुबह पाँच बजे उनकी कक्षा में उपस्थित हो जाएँ। मेरी माँ मुझसे पहले जाग जाती थी। वे मुझे नहलाती और ट्यूशन के लिए तैयार करती। मैं साढ़े पाँच बजे घर वापस लौटता। उस समय नमाज अदा करने और अरबी स्कूल में कुरान शरीफ सीखने के लिए पिताजी मुझे अपने साथ ले जाने के लिए मेरी प्रतीक्षा कर रहे होते थे। उसके बाद मैं अपने घर से तीन किलोमीटर की दूरी पर, कितने किलोमीटर? तीन किलोमीटर की दूरी पर स्थित रामेश्वरम रोड रेलवे स्टेशन तक पैदल जाता। वहाँ से होकर गुजरने वाली धनुषकोडी में से समाचार पत्रों का बंडल लेता और तेज़ी से शहर लौटता। शहर में सबसे पहले मैं ही लोगों तक समाचार पत्र पहुंचाता था। कौन? कलाम साहब स्वयं के बारे में बोल रहे हैं कि शहर में सबसे पहले मैं ही लोगों तक समाचार पत्र पहुंचाता था। यह ज़िम्मेदारी निभाने के बाद मैं आठ बजे तक घर वापस आ जाता। उस समय मेरी माँ मुझे जो नाश्ता देती, वह मेरे अन्य भाई बहनों को दिए जाने वाले नाश्ते की तुलना में कुछ विशेष होता, क्योंकि मैं पढ़ाई और कमाई एक साथ करता था। स्कूल की छुट्टी के बाद शाम को मैं फिर ग्राहकों से बकाया राशि की वसूली के लिए निकल पड़ता। उन दिनों की एक घटना मुझे अभी भी याद है। हम सभी भाई बहन साथ बैठकर खाना खा रहे थे और माँ मुझे रोटी देती जा रही थी। चूँकि हम भात खाने वाले लोग हैं, इसलिए चावल तो खुले बाज़ार में उपलब्ध था, किंतु गेहूँ पर राशनिंग थी, मतलब गेहूँ सभी लोगों के लिए मयस्सर नहीं था, उपलब्ध नहीं था। जब मैं खाना खा चुका था तो मेरे बड़े भाई ने मुझे एकांत में बुलाकर डांटा, कलाम, जानते हो क्या हुआ? तुम रोटी खाते जा रहे थे और माँ तुम्हें रोटी देती जा रही थी। उन्होंने अपने हिस्से की सारी रोटी भी तुम्हें दे दी। अभी घर की परिस्थिति ठीक नहीं है, एक जिम्मेदार बेटे बनो और अपनी माँ को भूखा मत मारो। उस दिन पहली बार मुझे सिहरन की अनुभूति हुई, मतलब परिस्थितियों के कारण यह डर गए। मैं अपने आप को रोक नहीं सका, दौड़कर अपनी माँ के पास गया और भाव आवेश में उनसे लिपट गया। यह मेरी माँ की कहानी है। वे तिरानवे वर्ष नाइन्टी थ्री वर्ष की आयु तक जीवित रही। मेरी माँ एक स्नेहशील, दयालु और धार्मिक प्रवृत्ति की महिला थी। वे रोज पाँच बार नमाज अदा करती थी। मैंने जब भी उन्हें नमाज अदा करते हुए देखा, तब तब मैं प्रेरित हुआ और मैंने अपने भीतर एक परिवर्तन का अनुभव किया।
तो इस तरह आज हम लोगों ने इस वीडियो में क्या पढ़ा? प्रेरक व्यक्तित्व, मेरी ममतामयी माँ, जो कि केवल पढ़ने के लिए था। अब हम लोग नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे अध्याय दो, आम का पेड़। आज के लिए इतना ही, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद।